बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज हम जमात दोम की Islamiat पढ़ेंगे। सबक नंबर सात पे सफ़ा नंबर है अठारह। उन्वान है Hazrat Muhammad S.A.W। बच्चों इसकी पढ़ाई करते हैं। नंबर एक है पैदाइश।
अल्लाह ताला के आखिरी नबी Hazrat Muhammad S.A.W पाँच सौ इकहत्तर ईस्वी को मक्का में पैदा हुए।
ये पीर का दिन था और रबीउल अव्वल की बारह तारीख थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के साल को आमुल फ़ील यानी हाथी वालों का साल भी कहते हैं। इसकी वजह यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पचास दिन पहले यमन के हाकिम अब्रा ने हाथियों के एक बड़े लश्कर के साथ खाना काबा पर हमला किया ताकि इसे तबाह कर दे। अल्लाह ताला ने अपने घर की हिफाजत छोटे छोटे परिंदे अबाबील भेज कर की। वो परिंदे इन हाथियों पर कंकर फेंकते। अल्लाह ताला की कुदरत से वो कंकर जिस्म में एक तरफ से घुस कर दूसरी तरफ निकल जाते। कुछ हाथी उसी वक्त हलाक हो गए और बहुत से बाद में ख़त्म हो गए। इस तरह अब्रा और इसका पूरा लश्कर तबाह हो गया। जो अल्लाह ताला के आखिरी नबी जो हैं वो Hazrat Muhammad S.A.W हैं और वो बारह रबीउल अव्वल पीर के दिन
पाँच सौ इकहत्तर ईस्वी को मक्का में पैदा हुए हैं।
आपकी पैदाइश के साल को आमुल फ़ील यानी हाथी वालों का साल इसलिए कहते हैं क्योंकि इससे पहले यमन के हाकिम अब्रा ने हाथियों के लश्कर के साथ खाना काबा पर हमला किया था ताकि वो खाना काबा को तबाह कर सके, लेकिन अल्लाह ताला ने उसकी इस साजिश को नाकाम कर दिया और अल्लाह ताला ने अपने परिंदे अबाबील के ज़रिए उन पर हमला किया था जिससे हाथी हलाक हो गए थे। अब्रा का पूरा लश्कर तबाह हो गया था। पैराग्राफ नंबर दो है वालिदैन। Hazrat Muhammad S.A.W के वालिद जनाब अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से छः माह पहले ही वफ़ात पा गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम हज़रत आमना था। जो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो वालिद थे अब्दुल्ला, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से छः माह पहले ही वफ़ात पा चुके थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम हज़रत आमना था। पैराग्राफ नंबर तीन है बचपन और परवरिश। Hazrat Muhammad S.A.W ने बचपन के पहले चार साल हज़रत हलीमा सादिया की परवरिश में गुजारे। अरब में इन दिनों ये आम रिवाज था कि इब्तिदाई सालों में बच्चे की परवरिश देहात में की जाती थी ताकि बच्चे देहात के तरोताज़ा माहौल में अच्छी सेहत के साथ साथ अच्छे अखलाक भी सीख जाएं। बच्चों सफ़ा नंबर उन्नीस पे आ जाएं।
हज़रत हलीमा सादिया ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहद मोहब्बत के साथ पाला। चार साल की उम्र में वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वालदा हज़रत आमना के पास ले आईं। बच्चों, हज़ूर वसल्लम की पैदाइश से पहले ही वालिद की वफ़ात हो चुकी थी, तो पैदाइश के चार साल तक आप हज़रत हलीमा की परवरिश में रहे। हज़रत हलीमा सादिया ने आपकी परवरिश की, उन्होंने आपको दूध पिलाया और अच्छे अखलाक भी सिखाए। छः साल के हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा भी इंतकाल कर गई। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने की। वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आठ साल के हुए तो दादा भी वफ़ात पा गए और उनकी वफ़ात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जनाब अबू तालिब ने की। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़े लाड और प्यार से पाला। वो अपने बच्चों से बढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आराम के आराम का ख्याल रखते थे। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा की शफ़क़त के साए में जवान हुए। शफ़क़त के साए मतलब प्यार के साए में जवान हुए। पैराग्राफ नंबर चार है जवानी। जब Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवान हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तजारत का पेशा इख्तियार किया। बच्चों, तजारत कहते हैं चीज़ों की ख़रीदो फ़रोख्त हो और इख्तियार कर किया, पेशा अपनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिजारत का पेशा अपने चचा जनाब अबू तालिब से सीखा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ईमानदार ताजर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और ईमानदारी की वजह से दोस्त दुश्मन सब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन के लक़ब से पुकारते थे। बच्चों, हज़ूर वसल्लम एक ईमानदार ताजर थे।
जो लोग आपकी ईमानदारी से इतने ज़्यादा मुतासर थे कि दुश्मन भी आपके पास अपनी अमानतें रखवा के जाते थे।
सादिक कहते हैं सच्चा, और आपको सादिक और अमीन के लक़ब से पुकारते थे लोग। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा एक मालदार और तिजारत पेशा ख़ातून थी। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानदारी और सच्चाई की तारीफ़ सुनी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेशकश की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनका सामान लेकर तिजारत करें।
वो जितना नफ़ा दूसरों को देती हैं
इससे ज़्यादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनका सामान लेकर मुल्क शाम गए।
हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपना ग़ुलाम मैसरा को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भेजा।
इस तजारत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ासा नफ़ा कमाया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा आपके काम और लेन देन से बहुत खुश हुई।
पैराग्राफ नंबर पाँच, शादी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानदारी से मुतासिर होकर इन्हें निकाह का पैगाम भिजवाया।
जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चचा जनाब अबू तालिब से मशवरा के बाद कबूल कर लिया। निकाह के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र पच्चीस साल और हज़रत खदीजा रज़ी अन्हा की उम्र चालीस साल थी। जी बच्चों, हज़रत खदीजा उनकी ईमानदारी से इस हद तक मुतासर हुई कि उन्होंने निकाह का पैगाम भी भिजवा दिया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके पैगाम को कबूल कर लिया। जब उनका निकाह हुआ तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पच्चीस साल और हज़रत खदीजा रज़ी अन्हा चालीस साल की थी। बच्चों, सफ़ा नंबर है बीस, पैराग्राफ नंबर है छः, नबूवत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चालीस साल की उम्र में नबूवत का ऐलान फरमाया। पहली वही के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार हिरा में इबादत कर रहे थे कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला का पैगाम लेकर आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला के आखिरी नबी होने की खुशखबरी दी। इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तबलीग शुरू कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को एक अल्लाह की इबादत करने, सच बोलने और झूठ से बचने का सबक दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को आपस में मोहब्बत, भाईचारे और सब्र से रहने की ताकीद फरमाई। बच्चों, जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चालीस साल के हुए तो उन्होंने नबूवत का ऐलान किया। ये खुशखबरी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम गार हिरा में लेके आए थे कि Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं। इसके बाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तबलीग यानी कि इस्लाम की दावत देना शुरू कर दी थी। आपने लोगों को एक अल्लाह की इबादत करने, सच बोलने और झूठ से बचने का सबक दिया और लोगों को बताया कि वो आपस में भाईचारे और सब्र से रहें।
जो मालूमात आमा है, इस्लाम की पहली शहीदा हज़रत सुमैया रज़ी अन्हा है। इस्लाम कबूल करने की वजह से अबू जहल ने इन्हें नेज़ा मारा जिससे वो दम तोड़ गई।
जो अब इसकी मश्क कर लेते हैं। सवाल नंबर एक है, Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ पैदा हुए?
है Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाँच सौ इकहत्तर ईस्वी को मक्का में पैदा हुए।
सवाल नंबर दो है, Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम क्या था? जवाब है, Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम हज़रत आमना था। सवाल नंबर जीम है, हज़रत खदीजा रज़ी तआला अन्हो कौन थी? हज़रत खदीजा रज़ी तआला अन्हो एक मालदार और तिजारत पेशा ख़ातून थीं। सवाल नंबर दाल है, Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हलीमा सादिया की परवरिश में कितने साल गुजारे? जवाब है, Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हलीमा सादिया की परवरिश में चार साल गुजारे।
सवाल नंबर है है, शादी के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी? जवाब, शादी के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र पच्चीस साल थी। सवाल नंबर दो है, दिए गए अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करें। नबूवत, अब्दुल्ला, आमुल फ़ील, गार हीरा, झूठ। अलिफ है, Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम जनाब डैश था, जनाब अब्दुल्ला था। बे है, Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के साल को डैश कहते हैं, आमुल फ़ील कहते हैं। जीम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चालीस साल की उम्र में डैश का ऐलान किया, नबूवत का ऐलान किया। दाल है, पहली वही के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डैश में इबादत कर रहे थे, गार हिरा में इबादत कर रहे थे। हे है, Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को सच बोलने और डैश से बचने का सबक दिया। Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को सच बोलने और झूठ से बचने का सबक दिया। सफ़ा नंबर है इक्कीस, सवाल नंबर है तीन। दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाएं। अलिफ है, Hazrat Muhammad सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस ईस्वी साल में पैदा हुए? पाँच सौ सत्तर में, पाँच सौ इकहत्तर में या पाँच सौ बहत्तर में? पाँच सौ इकहत्तर में। बे है, यमन के हाकिम का नाम क्या था? फ़िरौन, हामान, अबरा। यमन के हाकिम का नाम अबरा था। जीम है, अल्लाह ताला ने अपने घर की हिफाजत कौन से परिंदे भेज कर की? अबाबील, तोते, शाहीन। अबाबील। दाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब छः साल के हुए तो किस हस्ती का इंतकाल हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का। छः साल के हुए तो किस हस्ती का इंतकाल हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का। ये है, हज़रत खदीजा रज़ी अन्हो के ग़ुलाम का नाम क्या था? मंसूर या मंजूर? मैसरा। हज़रत खदीजा के ग़ुलाम का नाम मैसरा था। वाह है, अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी उम्र में नबूवत अता की? छियालीस साल, पचास साल, चालीस साल। चालीस साल में नबूवत अता की। ज़े है, जवान हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सा पेशा इख्तियार किया? खेती बाड़ी, मुलाजमत, तिजारत। तिजारत। हे है, पहली वही के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ इबादत कर रहे थे? गार सौर में, गार हीरा में,
गारे कौफ।
गार हीरा में। बच्चों, आपने इस सबक की पढ़ाई करनी है और इसकी मश्क को अपनी कॉपी पे लिखना है। अपना और दूसरों का ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।